गाइस, wedding photography में अच्छा कैमरा, लाइटिंग और स्किल्स, इन सब के अलावा एक चीज़ और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, वो है लेंसेज। अगर आपको लेंसेज की नॉलेज नहीं है तो हो सकता है आप वेडिंग में अच्छा आउटपुट नहीं निकाल पाए। तो आप सभी का लेंसेज के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर लोग ये गलती कर लेते हैं, कैमरा बॉडी तो अच्छी ले ही लेते हैं, बट जब लेंस की बात आती है तो सही लेंस सिलेक्ट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो जब शूट पर होते हैं तो अच्छा रिजल्ट नहीं निकाल पाते। तो आज की video me hum बात करने वाले हैं कि आपको कैसे सही लेंस चूज करना है और कौन-कौन से लेंसेज बेस्ट हैं wedding photography के लिए। तो ये video को पूरी एंड तक देखें, क्योंकि इस video में मैं आपको कुछ लेंसेज के सैंपल्स भी दिखाऊंगा, जिससे आपको और आसानी हो जाएगी समझने में कि आपको कैसे लेंस सिलेक्ट करने हैं, और ये नॉलेज आपको फोटोग्राफी कैरियर में भी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। सो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम साहिल और मैं एक सर्टिफाइड प्रोफेशनल फोटोग्राफर हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इस बटन को दबाकर। तो आइए अब video को शुरू करते हैं।
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं किट लेंस के बारे में। तो ट्रेडिशनल फोटोग्राफी करने के लिए आप किट लेंस वो लीजिए जिसकी फोकल लेंथ वाइड से लेके टेलीफोटो तक जाए। For example crop sensor cameras में अठारह एक सौ पैंतीस या फुल फ्रेम कैमरा में चौबीस एक सौ पाँच, इस तरह के लेंसेज को सिलेक्ट करना इसलिए बेस्ट है क्योंकि हमें अलग-अलग फ्रेमिंग में wedding photography करनी पड़ती है, कभी क्लोजअप फोटोज तो कभी फुल लेंथ। अगर आपके लेंस में वाइड से लेके टेलीफोटो जूम तक रेंज होगी तभी ही आप अलग-अलग कॉम्पोजिशन में फोटोज शूट कर पाएंगे। गाइस, काफी लोग नए कैमरा के साथ 1855 यानी 1855 लेंस खरीद लेते हैं। 1855 लेंस अच्छा है नो डाउट, बट उसमें जूमिंग रेंज की बात करें तो काफी कम हमें मिलती है। तो कई बारी वेडिंग्स में काफ़ी ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहां हमें काफ़ी ज़्यादा जूम करना पड़ता है लेंस को, जैसे कि जयमाला सेरेमनी जहां हमें स्टेज से काफ़ी दूर खड़े होकर पिक्चर्स क्लिक करनी पड़ती है, और ऐसे केस में 1855 लेंस कामयाब नहीं होता। बट अगर आपके पास अठारह एक सौ पैंतीस एम एम का लेंस होगा तो आप काफ़ी हद तक जूम करके फोटोज क्लिक कर पाएंगे। एंड गाइज, एक बात मैं आपसे और शेयर करना चाहूँगा कि आप wedding photography में कैमरा सेटिंग्स को भी अच्छे से सेट करें लाइटिंग के अकॉर्डिंग, क्योंकि कैमरा सेटिंग्स का सही होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लेंस के साथ। अगर आपको क्या कैमरा सेटिंग्स रखनी है उसके बारे में नहीं पता तो मैंने उस टॉपिक पर भी video बनाई हुई है, जिसका लिंक आपको यहाँ पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अठारह एक सौ पैंतीस और चौबीस एक सौ पाँच ये परफेक्ट सैंपल्स हैं फोकल लेंथ के आपको समझाने के लिए। तो इस तरह की फोकल लेंथ वाले लेंसेज आपको चूज करने चाहिए, चाहे वो किसी भी ब्रांड की हो, सोनी, निकोन या कोई भी ब्रांड हो। एंड गाइज, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आपको सोनी या अदर ब्रांड्स में अठारह एक सौ पैंतीस एम एम जैसी फोकल लेंथ का ही लेंस मिले।
मेरा समझाने का मतलब ये है कि आप इसके आसपास की फोकल लेंथ का लेंस चूज करें जो वाइड फॉर एग्जांपल 18 या 24 से लेके टेलीफोटो यानी कि 105 या 135 के आसपास की फोकल लेंथ रेंज में हो, ताकि आप फोटोज में वाइड शॉट तो ले ही सके, इसी के साथ साथ अगर आपको जूम भी करना पड़ जाए तो आपका लेंस काफ़ी हद तक जूम कर सके। इन लेंसेज का ये भी फायदा गाइस कि आप इन लेंसेज से थोड़ी बहुत कैंडिड टाइप ज़्यादा ब्लर वाली बैकग्राउंड वाली फोटोज भी कैप्चर कर सकते हैं, जिसका बड़ा ही सिंपल सा प्रोसेस है। आप जब लेंस की फोकल लेंथ को फुल जूम करके शूट करेंगे तो फोटोज में बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली ब्लर ज़्यादा होगा, तो आप इस जूम की हुई फोकल लेंथ में कैंडिड शॉट्स भी क्लिक करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी फोटोज आप किट लेंस से निकाल पाएंगे। अब बात करते हैं थोड़ी अपर्चर के बारे में, जो लेंसेज में चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइस कुछ लेंसेज के अपर्चर फिक्स होते हैं और कुछ लेंसेज के नहीं होते। तो आइए अब मैं आपको इनका फर्क बताता हूं। तो एग्जाम्पल के लिए कैनन के 18 135 mm लेंस की बात करते हैं, तो आपने उसकी पैकिंग या फिर ऑनलाइन वेबसाइट पर देखा होगा कि उस पर एफ थ्री पॉइंट फाइव से लेके 5.6 तक लिखा होता है। तो उसका मतलब यही होता है कि उस लेंस में अपर्चर फिक्स नहीं है। जैसे जैसे आप लेंस में जूम करेंगे वैसे वैसे अपर्चर चेंज होता जाएगा 3.5 से 5.6 तक। तो आपने अपर्चर के अकॉर्डिंग लाइटिंग को बैलेंस रखना है ताकि अपर्चर चेंज होने पर आपकी फोटो में लाइट कम या ज़्यादा ना हो। एंड कुछ लेंसेज में अपर्चर फिक्स होता है, हम कितना ही जूम कर लें उस लेंस में उसमें अपर्चर चेंज नहीं होता। तो अगर आप फिक्स अपर्चर लेंस यूज करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि गाइस फिक्स लेंस अपर्चर में अपर्चर तब तक चेंज नहीं होगा जब तक आप मैन्युअली सेटिंग्स में जाके अपर्चर को चेंज नहीं करते। बट आप बिना फिक्स अपर्चर लेंस के भी वेडिंग फोटोग्राफी काफ़ी ज़्यादा अच्छी कर सकते हैं। अब बात करते हैं किट लेंस के अलावा हमें और कौन से लेंसेज लेने चाहिए। तो गाइज वाइड एंगल लेंस जैसे कि कैनन का 10 टू 18 mm लेंस, इस तरह के वाइड एंगल फोकल लेंथ वाले लेंस जरूर यूज करें वेडिंग फोटोग्राफी में, जो सबसे ज्यादा काम आते हैं वेन्यू या एनवायरनमेंट को शूट करने में। गाइज एक अच्छा वेडिंग फोटोग्राफर बनने के लिए आप कोशिश करें कि आप हर डिटेल को अच्छे से कैप्चर करें वेडिंग पर। तो गाइज वाइड एंगल लेंस से आप वेन्यू की फोटोज तो ले ही सकते हैं, जिसमें आप बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स को अपने फ्रेम्स में कैप्चर कर सकते हैं बड़ी आसानी से। एंड इसके अलावा आप ट्रेडिशनल फोटोग्राफी में भी अलग-अलग मोमेंट्स को कैप्चर कर सकते हैं, क्योंकि वाइड एंगल प्रोस्पेक्टिव से ज्यादा वैरायटी ऑफ फोटो हो जाती है ओवरऑल कवरेज में। एंड गाइज आप वाइड एंगल लेंस जितने वाइड अपर्चर का ले पाएंगे उतनी ही ज्यादा अच्छा रिजल्ट्स निकाल पाएंगे आप फोटोज में, क्योंकि मोस्ट ऑफ द वेन्यूज की फोटो ओरिजिनल एम्बियंस लाइट यानी कि बिना स्पीड लाइट को यूज किए अच्छी आती हैं। तो ऐसे में wide aperture length with wide focal length आपकी काफी हेल्प करेगा विदाउट स्पीड लाइट शूट करने में। एंड गाइज आप वेन्यू का शूट करते वक्त जितना नेचुरल लाइट्स आप दिखाओगे, जितना नेचुरली आप कैप्चर करोगे कि ओवरऑल एम्बियंस की लाइटिंग कैसी है, कैसा सेटअप है, उतनी ही अच्छी फोटोज आपकी निकल के आएंगी। अब बात करते हैं wedding photography में portrait photography की, जिसमें हम स्पेशली ब्राइड एंड ग्रूम का फोटोशूट करते हैं। तो गाइस 50 mm 1.8 या 85 mm 1.8 ये दोनों लेंस बेस्ट है portrait photography के लिए, क्योंकि इन लेंसेज की शार्पनेस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और जो अपर्चर है इन लेंसेज का वो काफ़ी ज़्यादा वाइड है, जिससे आप ज़्यादा ब्लर वाली बैकग्राउंड फोटोज क्लिक कर सकते हैं। एंड गाइज आपको 50 mm lens and 85 mm lens में बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप क्रॉप सेंसर कैमरा यूज करते हैं तो आप 50 mm को यूज करें, एंड अगर आप फुल फ्रेम कैमरा यूज करते हैं तो 85 mm अगर आप खरीद सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसको यूज करें। अदरवाइज आप भी अपने फुल फ्रेम कैमरा के साथ 50 mm लेंस को यूज कर सकते हैं portrait photography के लिए। क्योंकि गाइज अगर मैं प्राइस की बात करूं तो 50 mm 1.8 एंड 85 mm में बहुत ज़्यादा फर्क हमें प्राइस का देखने को मिल जाता है। गाइज ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आप जिस ब्रांड का कैमरा बॉडी यूज़ कर रहे हैं उसी ब्रांड का ही लेंस यूज़ करें। आप सिग्मा आर्ट 1.4 लेंसेज या थर्ड पार्टी ब्रांड्स भी यूज़ कर सकते हैं जिनके अपर्चर काफ़ी ज़्यादा वाइड है और इमेज क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब बात करते हैं गाइस कैंडिड फोटोग्राफी के बारे में। तो कैंडिड के लिए आप वो लेंस चूज करें जो टेलीफोटो लेंस हो एंड उसका अपर्चर भी वाइड हो, जैसे कि 70 टू 200 लेंस, क्योंकि कैंडिड फोटोग्राफी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है बिना सब्जेक्ट को डिस्टर्ब किए शॉट्स लेना। तो आपके लेंस में अगर जूमिंग रेंज अच्छी होगी तभी ही आप सब्जेक्ट से दूर खड़े होकर फोटोज क्लिक कर पाएंगे। अब सवाल ये आता है कि इन लेंसेज का अपर्चर तो काफी वाइड है, क्या हमें इस लेंसेज के साथ स्पीड लाइट यूज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? तो ये गाइज आपकी लोकेशन पर डिपेंड करता है कि वहां लाइटिंग कितनी है। कुछ लोकेशंस पर बिना स्पीड लाइट के ही बहुत ज्यादा अच्छी फोटोज आ जाती है एंड कुछ लोकेशंस पर स्पीड लाइट का यूज करना पड़ता है। तो ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, अगर आपको लग रहा है कि आपके सब्जेक्ट पर लाइट कम आ रही है, डिटेल कम आ रही है फोटो में, तो आप स्पीड लाइट का यूज कर सकते हैं। एक ये भी प्रॉब्लम मैंने बहुत सारे बिगिनर फोटोग्राफर्स में नोटिस करी है कि जब वो कैंडिड शूट करते हैं तो उनकी फोटोज काफ़ी ज़्यादा शेक होती है, शार्प नहीं आती। तो गाइज उसका सबसे बड़ा रीज़न होता है प्रैक्टिस, क्योंकि आपको प्रैक्टिस नहीं होती तो आपका हाथ स्टेबल नहीं होता, जितना हाथ हिलता है उतनी ज़्यादा फोटोज़ आपकी शेक होती है। तो गाइज आप ऐसे केस में इमेज स्टेबलाइजेशन वाला लेंस यूज़ करें, कोशिश करें आप जो भी लेंस यूज़ कर रहे हैं उसका इमेज स्टेबलाइजेशन ऑन हो, क्योंकि इमेज स्टेबलाइजेशन काफ़ी हद तक आपके फ्रेम को स्टेबल कर देता है और जो फोटो है उसको शेक नहीं होने देता। तो गाइस कैंडिड फोटोग्राफी में टेलीफोटो लेंसेज ज़्यादा सक्षम होते हैं काम करने में। 70 टू 200 लेंस में आप नॉर्मल फोकल लेंस से लेके एक्सट्रीम जूम तक फोकस तो कर ही सकते हैं, बट एक वजह और है गाइस इस तरह की फोकल लेंथ वाले लेंस को रिकमेंड करने की, जो है कि आप इस लेंस को कई बार किट लेंस की तरह भी यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे साथ कई बार ऐसा होता है जब हम कैंडिड फोटोग्राफी कर रहे होते हैं तो कई बार ग्रुप फोटो भी लेनी पड़ जाती है गैदरिंग में। 70 mm फोकल लेंथ में आप ग्रुप फोटो भी शूट कर सकते हैं। तो एक तरह से मल्टीपर्पज यूज लेंस हो जाता है ये वेडिंग में। 70 टू 200 लेंस के अलावा मैं आपको एक लेंस और रिकमेंड करना चाहूँगा जो है 35 mm 1.8। आप किसी भी ब्रांड का 35 mm 1.8 लेंस ले सकते हैं जो आपके कैमरा बॉडी के साथ कॉम्पैटिबल हो और जिसकी इमेज क्वालिटी भी अच्छी हो। गाइस 35 mm लेंस मुझे इसलिए पर्सनली बेस्ट लगता है क्योंकि 70 टू 200 लेंस की भी कुछ लिमिटेशंस हैं। आप उस लेंस के साथ सब्जेक्ट के पास से शूट नहीं कर सकते। 70 टू 200 लेंस में एक पर्टिकुलर एरिया चाहिए होता है सब्जेक्ट और लेंस के बीच में ताकि वो फोकस कर पाए। तो कई बारी गाइस ऐसी सिचुएशन होती है जहां बहुत भीड़ होती है और 70 टू 200 जैसे बड़े लेंस के साथ काम करना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उस टाइम पर आप 35 mm लेंस यूज करके पास से भी काफी अच्छे कैंडिड शॉट्स निकाल सकते हैं। 35 mm लेंस एक प्राइम लेंस है, यानी कि इसकी फोकल लेंथ फिक्स है। आप इस लेंस में जूम इन या जूम आउट नहीं कर सकते। तो इस लेंस को आप उन्हीं जगह पर यूज करें जहां एरिया बहुत टाइट हो और आपको लग रहा हो कि यहाँ 70 टू 200 लेंस यूज नहीं हो पाएगा। For example ribbon cutting ceremony in Punjabi weddings, ऐसी सिचुएशन में काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है 70 टू 200 लेंस से कैंडिड शॉट निकालना। तो आप टाइट एरिया में 35 mm लेंस को लगाकर पास से भी काफी ज्यादा कैंडिड अच्छे शॉट्स निकाल सकते हैं। एंड गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया 35 mm लेंस में हमें वाइड अपर्चर 1.8 मिल जाता है, यानी कि ज़्यादा ब्लर वाली बैकग्राउंड फोटोज आप इस लेंस से शूट कर सकते हैं। तो कैंडिड फोटोग्राफी के लिए 70 टू 200 एंड 35 mm लेंस, ये दो लेंस हैं जिससे आप वाइड से लेके एक्सट्रीम जूम तक कवर कर सकते हैं अपने कैंडिड फोटोग्राफी में। दोनों लेंस की शार्पनेस कमाल की है, बट आप 35 mm लेंस जब भी यूज करें तो कोशिश करें आपका हाथ स्टेबल रहे। अगर आपकी कैमरा बॉडी में इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है तो हो सकता है आपकी फोटोज शेक आए हाथ हिलने की वजह से, क्योंकि मोस्टली प्राइम लेंसेज में इमेज स्टेबलाइजेशन का फीचर नहीं आता। इन सभी लेंसेज के अलावा और भी काफी तरह के लेंसेज हैं जो हम वेडिंग फोटोग्राफी में यूज कर सकते हैं, बट उन सभी लेंसेज में से जो मुझे जरूरी लेंस लगे वो मैंने इस video में बता दिए हैं। बेसिकली गाइज आपको लेंस सिलेक्ट करते वक्त उसकी फोकल लेंथ और यूज को समझना है कि आपको किस सिचुएशन में कौन सी फोकल लेंथ का लेंस यूज करना है। I hope guys आपको इस video से समझ आ गया होगा कि आपको कैसे लेंस सिलेक्ट करने हैं। इन केस अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे comment box में लिख सकते हैं। एंड गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये video को आप अपने फोटोग्राफर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो पाए। एंड video अच्छी लगी तो गाइज video को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।